नमस्कार दोस्तों, Aryavart में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज मैं जो कहानी आप लोगों के लिए लेकर आया हूं वो महाभारत के सबसे बड़े खलनायक, जिसने पूरी की पूरी महाभारत रच दी, उसके बारे में। उसका नाम है दुर्योधन। बहुत सारे लोग दुर्योधन को दुर्योधन कहते हैं, मगर आज मैं आप लोगों को जो कहानी बताने जा रहा हूं उसमें आप लोगों को यह जानकर ताज्जुब होगा कि दुर्योधन का असली नाम दुर्योधन नहीं, सुयोधन था। किस कारण की वजह से इसका नाम दुर्योधन पड़ा, आज हम उसके बारे में बात करेंगे। शुरू करते हैं। आमंत्रित करता हूं आप सभी को आज के सफर पर चलने के लिए। दोस्तों, दो भाई थे, एक dhritarashtra, दूसरा Pandu. dhritarashtra जो कि जन्म से अंधा था, इसीलिए Pandu को राजगद्दी पर बैठाया गया। Pandu को श्राप मिला था कि Pandu अगर अपनी किसी भी पत्नी के साथ संभोग करेंगे तो उसी वक्त उनकी मृत्यु हो जाएगी। Pandu ने राजपाट का त्याग किया, वो जंगल में चले गए अपनी दोनों पत्नियों के साथ। dhritarashtra को कार्यकारी राजा बनाया जाता है। dhritarashtra की शादी होती है Gandhari से। Gandhari को जब यह पता चलता है कि उनके पति अंधे हैं, उन्होंने आजीवन पट्टी बांधने की सौगंध ले ली। जब दोस्तों Gandhari Ved Vyas की कृपा से प्रेग्नेंट थी और Gandhari को यह पता चला था कि Kunti के पास एक ऐसा मंत्र है जिस मंत्र का आवाहन करने पर Kunti जिस भी देवता को याद करेंगी उस देवता से उन्हें पुत्र की प्राप्ति होगी। तो Gandhari ये चाहती थी कि Kunti से पहले वो पुत्र को जन्म दे, उनका पुत्र सबसे बड़ा कहलाए आपका कौरवों में और Pandavas ओं में। क्योंकि Gandhari ने dhritarashtra से कहा था कि महाराज, मैं चाहती हूं कि मेरा पुत्र महाराज बने, मेरा पुत्र पहले युवराज बने और फिर महाराज बने, हस्तिनापुर की राजगद्दी मेरे पुत्र की हो, ना कि Kunti के पुत्र की हो। क्योंकि Gandhari ये चीज जानती थी कि आने वाले समय में Kunti अपने पुत्रों को लेकर वापस जरूर आएंगी, क्योंकि Pandu का भी उतना ही हक था हस्तिनापुर पर जितना कि dhritarashtra का था। तो कई महीने बीत जाते हैं, उधर Kunti Yudhisthir को जन्म दे चुकी होती हैं। Gandhari को बहुत गुस्सा आता है। Gandhari क्या करती हैं, वो अपने गर्भ पर बार-बार वार करने लगती हैं, बार-बार वार करने लगती हैं और वार करती हैं, मांस का पूरा का पूरा लोथा बाहर आ जाता है। फिर Ved Vyas की कृपा से सौ कौरवों का जन्म होता है, दिव्य शक्ति से सौ कौरवों का जन्म होता है। और सबसे पहले जिसका जन्म होता है उसका नाम था सुयोधन। सुयोधन नाम दोस्तों इसलिए पड़ा क्योंकि जब Gandhari ने अपने गर्भ पर वार किया तो ये जो बालक था ये कमजोर पड़ गया, ये बालक कमजोर पड़ गया और कई सारे वैद्य को बुलाना पड़ा इस बालक को बचाने के लिए, सुयोधन को बचाने के लिए। इसका नाम सुयोधन इसलिए पड़ा क्योंकि सुयोधन का अर्थ होता है भीषण आघातों से युद्ध करने वाला। बार बार Gandhari ने अपने गर्भ पर मारा, सुयोधन ने उस आघात को सहा, इसीलिए इसका नाम सुयोधन पड़ा। दोस्तों, बचपन से ही सुयोधन Pandavas ओं को पसंद नहीं करता था। उसके पीछे का कारण था मामा शकुनी। मामा शकुनी ने शपथ ली थी कि पूरे के पूरे समूचे कौरव वंश का विनाश कर देंगे, और उस दौर में शकुनी से अधिक चपल, शकुनी से अधिक बुद्धिमान इंसान कोई नहीं था। दुर्योधन और Pandavas ओं का जब पहली बार आमना सामना हुआ, क्योंकि महाराजा Pandu की मृत्यु हो गई जंगल में, माद्री की मृत्यु हो गई, Kunti अपने पांचों पुत्रों को लेकर हस्तिनापुर पधारती हैं। दुर्योधन के दुर्योधन में तब तक सुयोधन में धीरे धीरे तब तक दुर्योधन के गुण आने लगे थे, मतलब धीरे धीरे उसके कर्म बिगड़ने लगे थे मामा शकुनी के साथ रहते रहते। तो दुर्योधन सुयोधन ने, दुर्योधन मैं बाद में इसको इस्तेमाल करूंगा, क्यों इस्तेमाल करूंगा बताऊंगा। तो सुयोधन जब पहली बार Pandavas ओं से मिलता है तो Pandavas ओं के प्रति उसके मन में इतना गुस्सा भर चुका होता है उस वक्त तक, उसको यह लगता है कि पांडव मेरा हक मारने आए हैं, मैं इनका वजूद मिटा दूंगा इस दुनिया से। और उसके बाद शुरू होता है एक षड्यंत्र मामा और भांजे का। देखिए, शकुनी को दुर्योधन से कोई प्यार नहीं था। शकुनी के दिमाग में बस ये था कि समूचे कौरव वंश का विनाश करना है। इसके पीछे की कहानी मैं ऑलरेडी वीडियो के तौर पर बना चुका हूं, आप प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। उसके बाद सुयोधन ने मामा शकुनी के साथ मिलकर एक से बढ़कर एक प्लॉट रचे Pandavas ओं को खत्म करने के लिए, और यहीं से इसका नाम दुर्योधन पड़ गया, क्योंकि इसके कर्म इतने बुरे पड़ गए कि इसको सुयोधन से दुर्योधन कहा जाने लगा। सबसे पहले इसने भीम को जहर देकर डुबो दिया, लेकिन भीम बचकर चले आए नाग नगरी से। उसके बाद इसने लाक्षागृह का निर्माण किया, द्रौपदी का चीर हरण किया, महाभारत का युद्ध रचा, क्योंकि दुर्योधन ये कहता था कि मेरे पिता तुम्हारे पिता से बड़े थे, इसीलिए मेरा हक है हस्तिनापुर की राजगद्दी पर। मेरे पिता अंधे थे, जन्म से अंधा इंसान राजा नहीं बन सकता, लेकिन उनका पुत्र दुर्योधन सबसे बड़ा है और वो अंधा नहीं है, इसीलिए इस राजगद्दी पर मेरा हक है। और वो ये भी कहता था कि पहली बात तो तुम पांचों के पांचों भाई और खासकर Yudhisthir अपने पिता की संतान नहीं हो, तुम लोग मंत्र प्रसाद हो, ठीक है, तुम अपने पिता से पैदा नहीं हुए हो, तो जब तुम अपने पिता से पैदा ही नहीं हुए हो तो तुम्हारा हक बनता ही नहीं है हस्तिनापुर की राजगद्दी पर।
इसीलिए दुर्योधन ने एक से बढ़कर एक प्लॉट रचे, इतने बुरे कर्म किए कि वो सुयोधन से दुर्योधन बन गया। लेकिन एक बात याद रखिएगा, सुयोधन के अंदर, या आप कह सकते हैं दुर्योधन के अंदर, भले ही आप उससे खलनायक कहें चाहे आप उससे कुछ भी कहें, मगर बल में वो भीम से श्रेष्ठ था, गदाधारी में वो भीम से बलवान था। मतलब आप ये कह सकते हैं कि दुर्योधन से बड़ा गदाधारी उस दौर में कोई नहीं था। बलराम भी, जिन्होंने भीम को और दुर्योधन को गदा शिक्षा दी थी, उन्होंने भी दुर्योधन को भीम से श्रेष्ठ माना था। भीम के पास ताकत थी दस हजार हाथियों की, मगर उसके अंदर वो चपलता नहीं थी जो दुर्योधन के अंदर थी। दुर्योधन राजनीति करना जानता था, दुर्योधन कूटनीति करना जानता था। इसीलिए बहुत सारे इतिहासकार मानते हैं कि दुर्योधन Yudhisthir से बड़ा राजा बनता, अगर उसके कर्म बुरे ना होते तो। और दोस्तों एक बार याद रखिएगा, जाते जाते और कहना चाहता हूं कि कहा जाता है कि दुर्योधन कलयुग का अवतार था। दुर्योधन ने वो सारे प्रपंच, वो सारे षड्यंत्र किए जो आज के दौर में लोग कलयुग में करते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों सुयोधन से दुर्योधन बनने की कहानी आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कीजिए, Aryavart को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलिएगा। हेल्दी रहिए, सेफ रहिए, मस्त रहिए।